नमस्कार दोस्तों, ERAWORLD की ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। पिछली कक्षा में हम लोग चर्चा किए थे कि विशेष्य और विशेषण, विशेष्य और विशेषण पढ़ने के लिए, इसको पढ़ने से पहले, अभी तो इसको पढ़ना बाद में है, पहले इसको पढ़ने से पहले हमको क्या करना है वो हम लोग जान रहे थे कि विशेष शब्दावली और विशेषण शब्दावली दोनों के विषय में हम लोगों को पहले से अच्छे से पहले ये समझ लें कि विशेष क्या है और विशेषण क्या है। तो हम लोगों ने इस चर्चा में पिछली कक्षा में देखा था कि विशेष जो होता है वो संज्ञा और सर्वनाम का रूप होता है, यानी संज्ञा का जो कार्य है वो विशेष ही होता है और संज्ञा और सर्वनाम की जो विशेषता बताता है वो विशेषण कहलाता है। तो पहले हम लोगों ने संज्ञा का अध्ययन शुरू किया था कि पहले हम लोग संज्ञा को जान लेते हैं कि संज्ञा क्या है। तो संज्ञा के बारे में हमने आपसे बात की थी कि किसी <clears throat> व्यक्ति के नाम, वस्तु के नाम, स्थान के नाम, भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। और ये पहले आपको पहले से विदित है, जानकारी है इसके बारे में। तो संज्ञा के अगर प्रकार की बात की थी तो हमने कहा था कि मूल रूप से तीन प्रकार की संज्ञा होती है। एक को व्यक्तिवाचक, दूसरे को जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और तीसरे को भाववाचक कहते हैं। और जातिवाचक के दो स्वतंत्र भेद होते हैं, एक को हम लोग द्रव्यवाचक कहते हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा, और दूसरे को कहते हैं समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा। तो व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक में हम लोग व्यक्तिवाचक और जातिवाचक के विषय में थोड़ी सी चर्चा किए थे। तो व्यक्तिवाचक और जातिवाचक, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा में हमने बताया आपसे कि ऐसी संज्ञाएं जिसे, जिससे हमें एकल अस्तित्व का बोध होता है, यानी इसमें इस पृथ्वी पर एक ही है, चाहे कोई व्यक्ति का नाम हो, चाहे कहीं स्थान का नाम हो, शहर का हो, सड़क का हो, गली का हो, किसी देश का नाम हो, किसी प्रदेश का नाम हो, द्वीप का नाम हो, महाद्वीप का नाम हो, सागर का नाम हो, महासागर का नाम हो। तो महासागर कहने से व्यक्तिवाचक नहीं हुआ, लेकिन अगर आप कहेंगे प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हो गई। इसी तरह भौगोलिक स्थलाकृतियां जो थी उनके जो नाम हैं, भौगोलिक स्थलाकृतियां नहीं, जैसे नदी, पर्वत, पठार, ये सब जातिवाचक संज्ञाएं हैं। लेकिन नदी का अगर नाम है, गंगा है, यमुना है, सरस्वती, पर्वत का नाम है, हिमालय है, पठार का नाम है, झील है, झरना, किसी का नाम अगर है तो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। और यह व्यक्तिवाचक और जातिवाचक दोनों विशेष का कार्य करती है। जब आती है भाववाचक संज्ञा की बात, तो हमने कहा था आपसे कि अगली कक्षा में हम लोग जब मिलेंगे तो भाववाचक संज्ञा की बात करेंगे। तो भाववाचक संज्ञा का देखिए अगर हम लोग बात करें तो हमने आपसे कहा था कि इसमें तो कुछ तो मूल रूप में होती हैं और कुछ यौगिक रूप में, यानी कुछ मूल भाववाचक संज्ञाएं होती हैं और कुछ यौगिक रूप में होती हैं। यौगिक का मतलब होता है किसी के जोड़कर बने, यौगिक मतलब होता है जोड़ना, यानी जोड़कर किसी पद को, किसी शब्द को बनाई जाती है। तो भाववाचक संज्ञाएं प्रायः प्रत्यय जोड़कर बनाई जाती है। तो पहले भाववाचक संज्ञा की बात कर लें कि किसे कहते हैं भाववाचक संज्ञा। तो देखिए, वह संज्ञा जो अपने आकार, प्रकार, रूप, रंग के आधार पर न पहचानी जाती हों, न पहचानी जाती हों। देखिए, व्यक्तिवाचक संज्ञाएं और जातिवाचक संज्ञाएं आप उसका रूप देखकर, रंग देखकर, आकार देखकर पहचान जाते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि ये क्या है तो आप कहेंगे ये बोर्ड है, डिस्प्ले बोर्ड है, यानी इसके रूप के रंग को, आकार को आप देखकर बता दिए। आपके हाथ में कलम है तो उसके आकार को देखकर आपने बता दिया कि ये कलम है। यानी वह संज्ञा जो रंग, रूप, आकार के आधार पर न पहचानी। व्यक्तिवाचक और जातिवाचक तो रूप रंग के आधार के भी पहचानेंगे, जब तक हम देखेंगे तभी कहेंगे कि हाँ ये इस रंग का है, इस रूप का, इस आकार का है, तो ये चीज है। तो भाववाचक संज्ञाएं वे संज्ञाएं होती हैं जो अपने रंग, रूप, आकार के आधार पर नहीं पहचानी जाती, बल्कि अपने किसके आधार पर पहचानी जाती हैं? गुण के आधार पर पहचानी जाती हैं, दोष के आधार पर पहचानी जाती हैं, धर्म के आधार पर पहचानी जाती हैं, अवस्था के आधार पर पहचानी जाती हैं। यानी गुण, दोष, धर्म और अवस्था के आधार पर पहचानी जाने वाली जो संज्ञाएं हैं वह भाववाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। जैसे मैं कहूं किसी गुण की बात, तो अगर किसी व्यक्ति का रूप है, अगर वो सुंदर है तो आप कहेंगे सीमा सुंदर है, तो सुंदर उसका गुण हो गया। लेकिन सुंदर शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है। इसमें अगर हम ता प्रत्यय अगर लगाते हैं, ता प्रत्यय, तभी जो है, अगर हम ता प्रत्यय लगाते हैं तभी ये भाववाचक संज्ञा बनती, यानी सुंदरता। अगर हम बात करें अवस्था की, तो जैसे बुढ़ापा भाववाचक संज्ञा, लड़कपन, भाववाचक संज्ञा यानी जो अपने गुण, दोष, धर्म आदि के आधार पर पहचानी जाती है, उन्हें हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। अब इनका निर्माण जो होता है भाववाचक संज्ञाओं का, ये कुछ मूल रूप में होते हैं, कुछ यौगिक रूप में होते हैं। तो जैसे अगर पहले हम यौगिक रूप की बात करें कि भाववाचक संज्ञाएं बनाई कैसी जाती हैं, अगर भाई इनका निर्माण होता है, ये यौगिक रूप में होते हैं, यानी इनको जोड़कर बनाया जाता है, कुछ जोड़ा जाता है तभी बनता है इनका निर्माण। तो किसमें जोड़ा जाता है? तो भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण जातिवाचक संज्ञा से भी होता है, जातिवाचक संज्ञा। इसके बाद अगर बात करें तो भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण विशेषण से भी होता है। जैसे अभी आपने सुंदर से सुंदरता देखा, सुंदर शब्द विशेषण है, विशेषण पे हमको जाना ही है, लेकिन पहले हम ये तो जाने कि विशेष क्या है। तो विशेषण से भी यानी जातिवाचक संज्ञा से भी भाववाचक संज्ञा का निर्माण होता है, विशेषण से भी भाववाचक संज्ञा का निर्माण होता है। आगे चलेंगे तो देखेंगे क्रिया से भी भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण होता है, और अगर बात करें तो सर्वनाम से भी भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण होता है, और कभी-कभी अव्यय से भी आपको प्रायः दिख जाता है कि अव्यय से भाववाचक। अब आप कहेंगे ये अव्यय कहाँ से, संज्ञा विशेषण क्रिया तो समझ रहे थे, अव्यय कहाँ से आ गया? तो जो हमने विकारी और अविकारी पद की बात की थी पिछली कक्षा में, उसमें हमने जो अविकारी पद लिखे थे उनको दूसरे शब्द में हम अव्यय पद कहते हैं, यानी जिनका व्यय ना हो, जिसमें विकार ना हो, जिसमें परिवर्तन ना हो। तो अव्यय से भी भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण होता है। तो जैसे एक मतलब उदाहरण के रूप में देखते हैं कि जातिवाचक संज्ञा से कैसे भाववाचक संज्ञा। एक संज्ञा है मित्र। अब ये मित्र जो है संबंध को बताने वाला शब्द है, और जो संबंध को बताने वाले शब्द होते हैं वो जातिवाचक संज्ञाएं होती हैं। संबंध को जैसे मित्र है, शत्रु है, भाई है, बहन है, माता है, पिता है, सब जातिवाचक यानी संबंध को बताने वाले शब्द जातिवाचक संज्ञा होते हैं। अब आप जातिवाचक और व्यक्तिवाचक को हमेशा साथ रखिएगा, क्योंकि ये सब विशेष का कार्य करने वाले हैं, विशेष विशेषण पढ़ने के लिए। तो ये जो मित्र है ये जातिवाचक संज्ञा है। इसमें अगर हमने ता प्रत्यय जोड़ दिया क्या हो जाएगा? मित्रता। तो ये जो मित्रता शब्द है ये क्या है? भाववाचक संज्ञा है। ये किसी गुण को बता रहे, इसका रंग रूप मित्र का तो रूप हो सकता है आपके, लेकिन मित्रता का रूप नहीं होता। मित्रता अपने भाव के अनुसार पहचानी जाती है, यानी जो मित्रता शब्द है ये भाववाचक संज्ञा। तो जब मित्र से मित्रता हुआ तो शत्रु भी एक जातिवाचक संज्ञा है, भाई संबंध को बता रहा है, तो शत्रु से हो जाएगा शत्रुता।
अगर हम विशेषण से बात करें तो जैसे हमने सुंदर पिछली अभी बताया आपसे कि सुंदर शब्द से क्या बना है, सुंदरता। तो सुंदरता शब्द भाववाचक संज्ञा है। अगर यहां पर देखा जाए बुढ़ापा, तो बुढ़ापा बूढ़ा से बना है। आप प्रत्यय जोड़ने के बाद इसमें बूढ़ा में बुढ़ापा हो गया। और बूढ़ा शब्द जातिवाचक संज्ञा है और बुढ़ापा भाववाचक संज्ञा। लड़का, लड़का शब्द जातिवाचक संज्ञा है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, चाहे व्यक्ति हो मनुष्य हो नर हो, सब जातिवाचक संज्ञा है। और जातिवाचक संज्ञा लड़का से बना है लड़कपन, तो लड़कपन भाववाचक संज्ञा है। लेकिन प्रायः हम लोग बुढ़ापा हो गया, सुंदरता हो गया, लड़कपन हो गया, इसको विशेषण समझने की भूल कर लेते हैं। और जब प्रश्न आता है कि विशेष से विशेषण कितने विशेष से कितने विशेषण हैं, तो पता चला हमने कायरता को, हमने सुंदरता को, बुढ़ापा को विशेष से जोड़, ओ विशेषण जोड़ के बैठे हैं, तो पता चला उसमें दो ही विशेष से हैं, दो ही विशेषण है और हमने चार विशेषण उसमें लगा दिया, तो गलत हो जाएगा। इसलिए भाववाचक संज्ञा पढ़ना बहुत आवश्यक था, यानी भाववाचक संज्ञा के बारे में हमको जानना बहुत आवश्यक था कि जो जातिवाचक संज्ञा से बना है ये भी भाववाचक है, जो विशेषण से बना हुआ आपको दिख रहा है वो भी है, जैसे सुंदरता है, जैसे कायरता है, जैसे कोमलता है, ये सब क्या है, ये सब भाववाचक संज्ञा है। उसके बाद आता है क्रिया शब्द, तो क्रिया से भी भाववाचक संज्ञा बनती है। जैसे मैं कहूं लिखना, तो लिखना एक क्रिया है और लिखना से भाववाचक संज्ञा बनी है लिखावट। अब ये लिखावट विशेष्य है, लिखावट विशेष्य है, विशेषण नहीं है। इसी तरह सजना, ये सजना वो नहीं सजना है, ये सजना मतलब, अ, तैयार होना, सजना से होगा सजावट। अगर मैं कहूं पढ़ना, अच्छा देखिए हर शब्द में एक ही प्रत्यय नहीं जुड़ता है। अब आप पढ़ना को कह दीजिए कि ये पढ़ना का होगा पढ़ावट, पढ़ावट नहीं होगा, पढ़ाई होगा। पढ़ना क्या होगा, पढ़ना, पढ़ना का होगा पढ़ाई।
तो ये सब जो है आपके सामने भाववाचक संज्ञा है। इसी तरह सर्वनाम से भी भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण होता है, जैसे मम है, मम एक प्रकार का सर्वनाम है, ममत्व तो हो जाता है। अपना है, अपना से अपनापन हो जाता है। तो इस तरह से हमने देखा कि जातिवाचक संज्ञा से भी विशेषण का निर्माण, और सॉरी, जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनी, विशेषण से भी भाववाचक संज्ञाएँ बनी और क्रिया से भी भाववाचक संज्ञाएँ बनी। सर्वनाम से और अव्यय से थोड़ा आ, कम मिलती हैं भाववाचक संज्ञाएँ, लेकिन इन तीन पदों से जो आपके सामने दिख रहे हैं, जातिवाचक संज्ञाएँ, विशेषण और क्रिया, इन तीन पदों से नहीं मिलती, इनसे थोड़ा ज्यादा मिलते हैं जो भाववाचक संज्ञाएँ बनी हैं। इसके बाद जो है मैं आपसे बता दूं, ये जितनी भी एक बार फिर से हम जो बीच बीच में भाववाचक संज्ञाएं आएंगे विशेषण पढ़ने के दौरान, अभी तो हम सिर्फ एक संक्षिप्त अवलोकन कर रहे हैं, लेकिन बीच बीच में जब भी विशेषण के दौरान, विशेषण पढ़ने के दौरान, विशेष और विशेषण पढ़ने के दौरान जब भी ये संज्ञाएं आएंगी, यानी भाववाचक संज्ञाएं, तो मैं आपको वहां पर जरूर डिकोड करूंगा, जरूर बताऊंगा कि हाँ ये भाववाचक संज्ञा है और ये इस शब्द से बनी है, जातिवाचक से बनी है, या फिर विशेषण शब्द से भाववाचक संज्ञा बनी। यानी हम विशेषण से भी भाववाचक संज्ञा बनाकर उसी भाववाचक संज्ञा का विशेषता बतवा देते, यानी पूरा उलट फेर है। और जब सामने विशेष भाववाचक संज्ञाएं आती हैं, जैसे सुंदरता, जैसे कायरता, कोमलता, बुढ़ापा, लड़कपन, पढ़ाई, सजावट, लिखावट, इस प्रकार से जब हमारे सामने आते हैं भाववाचक संज्ञाएं, तो हम इनको विशेषण समझने की भूल कर लेते हैं और वहीं पे हमसे गलती हो जाती है। तो विशेषण समझने की अब नहीं भूल करेंगे। फिलहाल विशेष विशेषण के दौरान इसकी विस्तृत चर्चा जब जब आएगा तब तो फिर फिर बार बार होगी। इसके बाद थोड़ी सी हम लोग ये भी आपसे बता दूं कि अगर भाववाचक संज्ञाओं का अगर आप बहुवचन बनाते हैं, वैसे प्राय बनाया नहीं जाता, लेकिन अगर बहुवचन बनाया जाए भाववाचक, जैसे विशेषता है, विशेषता से अगर आप भाववाचक संज्ञा बनाते हैं तो विशेषताएं यानी बहुवचन बनाते हैं, यानी जैसे विशेषण से अगर, सॉरी, भाववाचक संज्ञाओं के अगर बहुवचन बनाते हैं तो वो जातिवाचक संज्ञा की तरह प्रयुक्त होते हैं। कहने का मतलब यह है कि जो भी भाववाचक संज्ञाएं हैं इनका बहुवचन नहीं बनाया जाता। अगर बनाया जाता है, अगर बनाया जाए तो ये जातिवाचक संज्ञा के रूप रूप में कार्य करते हैं। फिलहाल आगे हम चलते हैं कि जातिवाचक संज्ञा में एक बात किए थे कि द्रव्यवाचक और समूहवाचक संज्ञाएं भी होती हैं। मैं आपसे बता दूं, अगर विकल्प में कोई द्रव्यवाचक संज्ञा या समूहवाचक संज्ञा हो और उसमें जो है जातिवाचक विकल्प में हो और द्रव्यवाचक या समूहवाचक में से न हो तो आपको जातिवाचक ही चुनना। तो पहले द्रव्यवाचक की एक संक्षिप्त बात हो जाए कि द्रव्यवाचक संज्ञाएं क्या हैं। तो जिनका बोध हम नाप तोल के आधार पर करते हैं, यानी जिनको नापते हैं, मापते हैं या तौलते हैं, वो सब द्रव्यवाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। जैसे चीनी है, जैसे पानी है, जैसे सोना है, चांदी है, इस प्रकार की जो संज्ञा जिनको मापते या तो अनाज हैं, सभी प्रकार के अनाज हैं, ये द्रव्यवाचक संज्ञा की कैटेगरी में आते हैं। लेकिन अगर द्रव्यवाचक विकल्प में ना हो, पूछ दे चीनी में कौन संज्ञा है, तो फिर हमको क्या करना पड़ेगा? हमको जातिवाचक संज्ञा ही चूज करनी है, क्योंकि इसी का एक स्वतंत्र भेद है। इसके बाद समूहवाचक संज्ञा की बात करते हैं। तो जो समूहवाचक संज्ञाएं होती हैं, इनसे हमें निश्चित या अनिश्चित संख्या का बोध होता है, माने एक संख्या के रूप में बोध होता है और एक समूह के रूप में बोध होता है, यानी एक ग्रुप के, एक ग्रुप का बोध होता है, उन्हें हम समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। तो जैसे आपका ये सेना है, सेना से एक समूह का हमको बोध होता है, गुच्छा है, ढेर है, श्रृंखला है, परिवार है, सभा है, समिति है, ये सब के सब क्या हैं? समूहवाचक संज्ञा। लेकिन फिर से मैं कह रहा हूं कि अगर समूहवाचक नहीं है तो फिर हम जातिवाचक ही बताएंगे उसे। इसलिए ये संज्ञा के बारे में हमको अध्ययन करना बहुत आवश्यक था। अगर विशेषण पढ़ना है तो पहले ये तो जानें कि विशेषण क्या है। तो विशेषण की परिभाषा बार बार मैं कह रहा हूं कि संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता। तो संज्ञा तो जानना जरूरी था, क्योंकि जिस पद से विशेषता बताई, जिसकी विशेषता बताई जाती है, यानी कि किसी विशेषण पद से, अगर जैसे मैं कहूं, जैसे मैं एक वाक्य लिख रहा हूं आपके सामने, राम अच्छा लड़का है। मैं जब विशेषण विशेषण पढ़ा जाएगा तो मैं बताऊंगा कि इसमें दो विशेष है, लेकिन यहां पर विशेषता किसकी बताई जा रही है? लड़के शब्द की, यानी लड़का की विशेषता बताई जा रही है कि वो क्या है, अच्छा। देखिए, लड़के की व्याप्ति को मर्यादित कर रहा है, इसके फैलाव को क्या कर रहा है? अच्छा शब्द मर्यादित कर रहा है, यानी इसकी लड़का की विशेषता बता रहा है क्या है? राम कैसा लड़का है? अच्छा लड़का है। तो जब अच्छा लड़का है, इसका मतलब लड़के शब्द की विशेषता बताने वाला शब्द अच्छा है। तो यहां पर हम ये बात करना, कहना चाह रहे हैं कि अगर ये इस लड़के की विशेषता बता रहा है तो ये लड़का शब्द क्या हुआ? विशेष्य हुआ। और ये अच्छा शब्द क्या हुआ? विशेषण हुआ।
अब अच्छा शब्द अगर विशेषण हुआ तो लड़का शब्द विशेष से है। तो जिस शब्द से विशेषता बता, ये संज्ञा शब्द है, लड़का मैंने आपसे कहा कि लड़का हो, मनुष्य हो, नर हो, आदमी हो, व्यक्ति हो, कोई भी हो, सब जातिवाचक संज्ञा है। तो जातिवाचक संज्ञा अगर है लड़का तो इसकी विशेषता बता रहा है अच्छा शब्द। तो ये देखिए विशेष क्या हुआ, संज्ञा ही तो हुई, इसीलिए हमने संज्ञा का अध्ययन कि पहले विशेष और विशेषण जानने से पहले संज्ञा और सर्वनाम के बारे में जानना जरूरी है। इसीलिए हमने पहले संज्ञा की बात की कि लड़का एक जातिवाचक संज्ञा है और इसी की विशेषता बताई जा रही है अच्छा शब्द से। अभी हम लोग विशेषण का अध्ययन नहीं किए हैं, इसलिए अच्छा के बारे में बहुत ज्यादा अभी आपसे नहीं बात करेंगे कि अच्छा कैसा विशेषण। फिलहाल अभी सिर्फ हमने संज्ञा की बात की थी, इसलिए हमने कहा कि संज्ञा ही विशेषण का कार्य करती है, तो सॉरी विशेष्य का, संज्ञा ही विशेष्य का कार्य करती है, इसलिए संज्ञा को बताया था। तो लड़का एक जातिवाचक संज्ञा है और ये इस पद में, इस वाक्य में विशेष क्या है, लड़का है। तो इस प्रकार से हम लोग जब अब अगली नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो फिर हम लोग किस बात चीज की चर्चा करेंगे। इसके बाद हमको सर्वनाम के बारे में जानना है, क्योंकि विशेषण में हमको सार्वनामिक विशेषण अगर पढ़ना है तो पहले सर्वनाम के विषय में अच्छे से उसका अध्ययन करना आवश्यक है। फिलहाल आज की क्लास यहीं तक, फिर अगले क्लास में हम लोग मिलेंगे तो इसके बारे में विस्तृत और चर्चा करेंगे। धन्यवाद।